नमस्कार दोस्तों, एक बार आपका फिर से स्वागत है SIKHO SIKHAO चैनल पे। मैं हूं तुलसी महतो। आप मेरे स्क्रीन पे देख सकते हैं मैंने एक कैश मेमो इनवॉइस बना के रखा हुआ है। इससे पहले मैंने जितने भी बार बनाए होंगे या तो फोटोशॉप पे corel Draw पे बनाया होगा, लेकिन आज मैं आपको बताऊंगा कि MS Word पे आप किस तरह से बना सकते हैं। मैं यहाँ पे MS Word 2021 यूज़ कर रहा हूँ, आपका कोई और वर्जन हो सकता है, बट वर्क सेम ही करेगा, कोई भी यहाँ पे प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। ठीक है, तो मैं सिंपली क्या कर रहा हूँ, एक बार यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ। अगर आपको देखना है कि ये कलर पे किस तरह से दिखेगा तो आप कलर पे आके कोई भी इस तरह से कलर दे के देख सकते हैं कि कलर पे ये किस तरह से हमें देखने को मिलेगा। ओके, तो ज़्यादा देरी ना करते हैं, आज के वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, कंट्रोल प्लस एन यानी कि न्यू पेज लेते हैं। न्यू पेज लेने के बाद हमें लेआउट पे आना है और पहला काम आएगा मार्जिन पे, और हमें ये लेना है। ठीक है, मार्जिन पे जाके आप जीरो भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, या फिर नहीं जाएंगे तो इसे यहाँ पे क्लिक कीजिए रूलर को और थोड़ा पकड़ के कर दीजिए यहाँ तक, हो गया, यहाँ तक आ गया देखिए सिंपली। और इसे भी थोड़ा सा अंदर ला सकते हैं, ये देखिए। ख्याल जो बाय डिफॉल्ट है वही बढ़िया है मेरे हिसाब में, तो इसे ही लगते हैं 0.5, थोड़ी सी तो मार्जिन होनी भी चाहिए। अब आते हैं साइज पे, और यहाँ पे होगा मोर पेज साइजेस, इस पे क्लिक कर देते हैं। और जो साइज में मैं बना रहा हूं वो साइज है 5.5 और 7.5। आपके हिसाब में कोई और साइज हो सकता है, आपकी रिक्वायरमेंट कुछ और हो सकती है। इतना लिखने के बाद आपको सिंपली ओके करना है, तो ये पेज हमारी छोटी हो जाएगी। अब आते हैं इंसर्ट पे। ये सारी चीजें कोई भी MS Word के पुराने से पुराने वर्जन पे आपको सारी चीजें मिल जाएंगी। ठीक है, अब टेबल पे आएंगे। टेबल पे आने के बाद 1 2 3 4 5 2 3 4 5, आप इससे अधिक भी ले सकते हैं, ये टोटली आपकी मर्जी। मैं कंट्रोल को होल्ड करके यानी कि दबा के रखूंगा और स्क्रॉल करूंगा तो ये जूम होगा आपको दिखाने के लिए। मर्ज करने के लिए आपको आइडिया होना चाहिए कि किस तरह से किस सेल को मर्ज कर सकते हैं। तो सिंपली हमें इस तरह से सेलेक्ट करना है और यहाँ पे देखिए लेआउट, अब यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा मर्ज सेल। तो ये देखिए अब एक हो गया है। ठीक है, उसी तरह अगर आपको ये सारी चीज़ें मर्ज करनी हो, मैं बस एग्जाम्पल के लिए थोड़ा सा बता दिया, ये देखिए तो ये भी मर्ज हो जाएगा। ठीक है, अब आते हैं वीडियो के टॉपिक पे। तो हमें यहाँ पे अपने जो भी शॉप का नाम है, कंपनी का नाम है, जो भी है, वो सारी चीज़ें लिखनी होगी। Address, mobile number, email ID, जो भी चीज़ें होती है वो सारी चीज़ें आपको लिखनी होगी। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे सेंटर करना है, तो ये सेंटर आ जाएगा और लिखना है योर कंपनी नेम। तो जो भी आपका कंपनी का नाम हो उसे लिख लीजिएगा।
एक्चुअली मेरा हिंदी आ रहा है क्योंकि मैंने हिंदी सेट करके रखा हुआ है इसलिए। अब इसकी साइज़ मैं यहाँ से 14 के आसपास ले लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पे जाएंगे, इंटर करेंगे, नीचे आ जाएगा। अब आपका एड्रेस आ जाता है, तो जो भी आपका एड्रेस हो उसे लिख लीजिएगा। और इसकी जो साइज़ है हम यहाँ से करेंगे 10 के आसपास, या फिर इससे भी अगर आपको छोटा करना हो तो कर सकते हैं। मेरे हिसाब में 9 ठीक लग रहा है, इसलिए मैंने यहाँ पे 9 रहने दिया। फिर हम लोग लास्ट में जाएंगे और इंटर करेंगे, यानी कि नीचे आएंगे और कंपनी का ईमेल वगैरह जो भी है आपका वो दे सकते हैं। जैसे मैं ईमेल दे रहा हूँ, ठीक है, और लिखेंगे कैश मेमो, ठीक है। इसे सेलेक्ट करने के बाद आपको इसे बोल्ड कर देना है और इसकी साइज थोड़ी सी इंक्रीज कर देनी है, ठीक है। अगेन इंटर करेंगे और अब लिखना है हमें इस साइड आके, हमें यहाँ पे राइट लेना है और राइट पे लिखना है डेट, DATE और डॉट प्रेस कर देना है इस तरह से कुछ, ठीक है। डेट के पहले आएंगे यानी कि यहाँ पे और लिखेंगे इनवॉइस नंबर, ठीक है। स्पेस को दबा के रखेंगे, ये ऑटोमेटिकली अपने जगह चला जाएगा। ज़्यादा हो गया, बैक स्पेस। तो ये देखिए इस तरह से हम लोगों ने सेट कर दिया हुआ है, ओके। तो इस तरह से हमने कुछ सेट कर दिया हुआ है। अब हमें क्या करना है, इसे इस तरह से पकड़ के छोटा करना है, ये देखिए। फिर इस पे आना है, ये देखिए। अगर हम लोग किसी सेल पे क्लिक है तो ऊपर पे आपको देखने को मिल जाएगा, इसे भी आप पकड़ के इस साइड कर सकते हैं, ये देखिए, ठीक है। तो ये भी आपके पास एक मिल जाएगा, बट हमें वहाँ से नहीं करना, यहाँ से करना है। देखिए यहाँ और वहाँ से करने का फ़ायदा क्या है, हम लोग यहाँ से करते हैं तो ये टेक्स्ट भी हमारा चला जा रहा है, है ना। लेकिन हम लोग यहाँ से अगर करेंगे, ये देखिए, तो हमारा टेक्स्ट नहीं जाएगा। तो ये हमारे पास एक प्लस है, ओके। तो हमने इतना लिख लिया हुआ है। अब सिंपली क्या करना है, आपको इन सबको सिलेक्ट करना है, कोई कलर ले लेना है। तो चलिए मैं यहाँ पे कोई कलर ले लेता हूँ, फिलहाल ब्लैक ले लिया। तो ये देखिए पूरा ब्लैक दिखाई दे रहा है, तो उतना ब्लैक नहीं लूँगा, थोड़ा कम ले लेता हूँ। अब हमें यहाँ पे लिखना है, इसे सेलेक्ट करने के बाद देखिए मैंने यहाँ पे फॉन्ट नहीं लिया हुआ है, इसलिए थोड़ा सा भद्दा लग रहा है। तो आप यहाँ से एक अच्छा सा फॉन्ट सेलेक्ट कर लीजिएगा ताकि ये थोड़ा सा देखने में अच्छा लगे आपको, बाकी और कुछ भी नहीं, ठीक है। तो एक फॉन्ट जितना आप अच्छा ले सकते हैं ले लीजिएगा। ये देखिए इस तरह से कुछ, तो ये कहीं ना कहीं और खिल के दिखेगा, आपको अच्छा लगेगा देखने में।
ठीक है, तो हमें यहाँ पे लिखना है एस यानी कि सीरियल नंबर। ठीक है, कैपिटल में ही लिख देता हूं मैं। और इसकी साइज सबसे पहले हम लोग डिसाइड कर लेते हैं। तो यानी कि सारा सेलेक्ट किया मैंने और यहाँ से कर दिया इसे दस के आसपास, हो गया। अब हम लोग इस पे आएंगे और इस पे लिखेंगे। ठीक है, इतना हमारा हो गया है। मुझे साइज थोड़ी अभी भी ज़्यादा ही लग रही है इसलिए मैं नाइन करता हूँ। और इसे पकड़ के थोड़ा सा हम लोग इस तरह करेंगे, ये थोड़ा सा ज़्यादा लगना चाहिए। ठीक है, उसके बाद ये छोटा छोटा कम सा लगेगा तो कोई दिक्कत नहीं है, बट वो थोड़ा सा स्पेस इतना ही हमें करना था और थोड़ा सा काम है अभी। यहाँ पे ये इस लाइन को पकड़िए और इस तरह सीधे नीचे लेते आइए। ठीक है, ये देखिए बिल्कुल इजी है, बिल्कुल आसान है। अगर आपको ये थोड़ा सा समझ में नहीं लग रहा, बस इंटर कर दीजिए तो भी हो जाएगा। ये ये देख लीजिए, इंटर कर देना आपको, यहाँ तक आ जाइएगा। ध्यान रखिए थोड़ा सा अप पे ही रखिएगा, बाद में भी हम लोग नीचे कर सकते हैं, नहीं तो सेकंड पेज पे चला जाएगा। लास्ट में आने के बाद आपका जो काम आएगा वो आएगा, यहाँ पे दो सेल है ना और दो बढ़ाने का, तो लास्ट पे आएंगे और टैब प्रेस करेंगे, इस पे लास्ट पे आएंगे और टैब प्रेस करेंगे ना, थ्री हो जाएगा। फिर से अगेन मैं टैब प्रेस करूंगा तो ये चार हमारा आ जाएगा। पहला काम आएगा कि यहां से ये दो को आपको मर्ज करना है। चलिए लेआउट पे आएंगे और यहां पे आपको मर्ज सेल मिल जाएगा। मर्ज हो गया हमारा, ये देखिए। दूसरा आएगा इन दोनों सेल को मर्ज करना, तो चलिए इसे भी कर लेते हैं हम लोग, मर्ज कर दिए। अगेन टैब पे आएंगे, यानी कि ये लास्ट में, और टैब प्रेस करेंगे तो और एक हमें यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। ठीक है, जब हमारा इतना काम हो गया है, बस अब तीन चार चीजें लिखनी है। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे इन वर्ड लिखना है, इन वर्ड्स। ठीक है, तो इन वर्ड्स पे हम लिख सकता है या लिख सकते हैं, जो भी कहें। ठीक है, सेलेक्ट करने के बाद सबकी साइज ना आप यहां से नाइन के आसपास कर दीजिए। अब हमें क्या करना है, यहां पे आना है, यहां पे लिखना टोटल, यहां पे डिस्काउंट परसेंटेज, और यहां पे आते हैं, यहां पे जीएसटी दे सकते हैं आप, कितना देना है, आठ परसेंट, ट्वेल्व परसेंट, ट्वेल्व में लिख देता हूं। उसके बाद यहां पे आएगा ग्रैंड टोटल, यानी कि जी टोटल मैं कर दे रहा हूं, ये देखिए। अब यहां पे होता है एक टर्म एंड कंडीशन, तो आप अपने हिसाब में जो भी आपका टर्म एंड कंडीशन हो लिख सकते हैं। मैं सिर्फ यहां पे टर्म एंड कंडीशन लिख के छोड़ दे रहा हूं, आपका जो भी टर्म एंड कंडीशन उसे लिख लीजिएगा।
ओके, अब इसे लास्ट में बड़ा कर दीजिए, सिलेक्ट करना है, बस वही मर्ज करना है हमें। लेआउट पे आएंगे, मर्ज सेल, तो ये देखिए हमारा मर्ज हो गया है। अंत में आपको सिग्नेचर के लिए दे देना है, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे लिखते हैं सिग्नेचर, सिग्नेचर, और नीचे या ऊपर सिग्नेचर जहाँ भी आप करने का स्पेस दे सकते हैं। तो मैं ऊपर पे दे रहा हूँ, शिफ्ट के साथ अंडर स्कोर बटन, ये देखिए ऑटोमेटिकली इस तरह से कुछ हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आप बना सकते हैं Cash Memo, बिल्कुल आसान है। अब थोड़ी बहुत अगर आपको इंक्रीज डिक्रीज करनी हो, ये टोटली आपकी मर्जी है। यहाँ पे सिंपली सिलेक्ट करते हैं, टेबल डिजाइन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो यहाँ से ये देखिए हमें टेबल डिजाइनिंग ढेरों मिल जाएंगी आपको। अगर मान के चलिए ये पसंद हो तो ये ले लीजिए, तो यहाँ पे तो पहले से ही है। फिलहाल ये सारी चीज़ें अच्छी नहीं लगेंगी, ठीक है। तो होम पे आने के बाद आप यहाँ से कोई कलर दे के देख सकते हैं कि प्रिंट करने के बाद हमारा ये कैसा दिखेगा। अब सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आउटलाइन, ये जो बाहर की कलर है, बाहर की स्ट्रोक है, बाहर की जो आउटलाइन है, इसे थोड़ी सी इंक्रीज करना है। तो क्लिक करेंगे, क्लिक करेंगे, डिजाइन पे आएंगे और यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा बॉर्डर। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे ऑल बॉर्डर जैसे करेंगे तो ये देखिए थिकनेस थोड़ी बढ़ गई है। तो यहाँ से सबसे पहले हम लोग कम करेंगे, इसे करेंगे वन के आसपास और अब करेंगे ऑल। इतना हो गया। फिर से हम लोग सिलेक्ट करते हैं, सिलेक्ट हो गया। फिर आएंगे और इसे करेंगे वन और यहाँ से करेंगे आउटलाइन, यानी कि ये थोड़ी थिकनेस, थिकनेस जो है हमारी ये बाहर साइड आ गई है, बाकी सारे अंदर पे हो गए। अब देखिए थोड़ी ये अधिक हो गई है, ठीक है। मैंने यहाँ पे प्रेस करके बैक स्पेस दबा दिया और चलिए और एक बार प्रेस कर देते हैं। तो ये देखिए हमारा कुछ इस तरह से हमने एक Cash Memo बिल बना लिया हुआ है बिल्कुल आसान तरीके से, वो भी MS Word पे। अब यहाँ पे अगर आपको कोई कलर लगाना हो तो आप लगा सकते हैं, इसे सिलेक्ट करना है और यहाँ पे आके जो भी कलर आपको लेना हो। I hope कि वीडियो आप लोगों को पसंद आया हो और जैसे कि मैं हमेशा कहता हूं, अगर मेरे वीडियो आप लोगों को अच्छे लगते हो तो please subscribe my channel and like and share. Thank you, have fun, bye bye.